Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए IPO की लाइन लगी है, तैयार है, बहुत सारे IPO कुछ अभी आए हैं और आप देख पा रहे हो कि अभी बैक टू बैक तीन IPO गए हैं, बल्कि एक का तो अभी मंडे को लास्ट डेट बचा है, उसके बाद एक और IPO मतलब मंडे से फिर स्टार्ट होने जा रहा है। अब आप कहोगे यार कितने IPO में अप्लाई करें, आपके मन में क्वेश्चन ज़रूर होगा, लेकिन मैं आपसे एक बात यहीं पे कहूँगा कि IPO में अप्लाई करना बहुत ही आसान है और ये स्ट्रेटजी एक रिस्क फ्री स्ट्रेटजी जो मैं आपको हमेशा कहता हूँ, टू पी एम स्ट्रेटजी, उसमें लिस्टिंग गेन के चांसेस बहुत ही बढ़िया होते हैं और आपको ज़्यादा डरने वाली बात नहीं होती, क्योंकि हमारी जो पहली प्रायोरिटी रहती है वो हमेशा यही रहती है to manage the risk before investment. समझे इस बात को। तो IPO की लाइन लंबी है, जिस IPO की हम बात करते हैं उस IPO को देखते हैं। देखिए यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पे आपने अब तक जो मार्केट में लिस्टेड प्लेयर्स हैं, हॉकिंस कुकर आपने नाम सुना होगा, टीटीके प्रेस्टीज आपने नाम सुना होगा, यानी कि किचन अप्लायंसेस, किचन अप्लायंसेस, तो वही ये IPO है किचन अप्लायंसेस का। और अब इसके प्रोडक्ट्स देखिए आप, ये देख रहे हो ना आप, गीजर देख रहे हो, किचन के ये अप्लायंसेस देख रहे हो, ये I F B, I F B क्या माइक्रोवेव याद आ रहा होगा आपको, ये हैंड ब्लेंडर देखिए, मिक्सी देखिए, ग्राइंडर देखिए, सारे किचन अप्लायंसेस यही इसका काम है। और यही नहीं, अब ये जो कंपनी है ना, इसका नाम है Stove Kraft. क्या नाम है? Stove kraft. शायद आप ब्लैक डेकर को नहीं जानते होंगे। मैं आपसे एक बात कहूंगा यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले, ब्लैक डेकर बहुत इंपॉर्टेंट एक ब्रांड, इसके प्रोडक्ट्स ये देखिए ब्लैक डेकर, आप कहोगे हाँ यार भैया कंपनी तो बहुत ही बढ़िया लग रही है, और कंपनी के लगने बढ़िया लगने से ही नहीं, इसके परफॉर्मेंस को देखेंगे, ये ब्रांड जो आप देख रहे हो ना पिजन एलईडी, ये भी इसी का है। और ये जितने भी इसके अलग अलग ब्रांड्स हैं यहाँ पे, Stove Kraft धीरे धीरे IPO की तरफ बढ़ गया कंपनी। अब इसके ग्रुप के अगर आप इन इन मैं कहूँगा प्रोडक्ट्स को देखो तो आप इसके लिस्टेड ग्रुप को देखोगे तब आप कहोगे बजाज इलेक्ट्रिकल भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स इस तरीके से बनाता है, आईएफबी इंडस्ट्रीज भी बनाता है, हॉकिंस कुकर हो गया, टीटीके प्रेस्टीज हो गया, तो बहुत सारे इस सेगमेंट में हैं। अब हम समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे इसकी डिटेल्स। इस IPO को देखिए, समझिए। सबसे पहले Stove Kraft का IPO 25 जनवरी से खुलने जा रहा है और 28 जनवरी को लास्ट डेट है। भाई डेट्स इंपॉर्टेंट है और हमारे लिए तो फर्स्ट डे तो इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं कहूँगा सबसे इंपॉर्टेंट है लास्ट डे। तो 25 और 28, क्योंकि 26 को क्या है, 26 जनवरी सिंपल से रिपब्लिक डे है, तो उसके हिसाब से तो आपके लिए 28 जनवरी IPO तीन दिन ओपन यहाँ पे होता है जनरली। और आप यहाँ देखोगे 25, 27, 28 ये तीन दिन हो गए। अब कहोगे बढ़िया बात है भाई, अच्छी बात है, जो भी अच्छी बात है। तो मैंने आपको क्या दिखाया यहाँ पे, इसके ब्रांड्स दिखाए। ब्रांड्स के साथ साथ कितने 25,000 रिटेल आउटलेट्स पे अवेलेबल है, समझ ले इस बात को, कितने 25,000 रिटेल आउटलेट्स पे अवेलेबल है। और साथ के साथ और समझने की कोशिश करते हैं पॉइंट्स को, देखिए पॉइंट बाय पॉइंट।
डेट्स आपने देख ली, IPO का साइज है 412 करोड़, भाई मार्केट से 412 करोड़ उठाने हैं। प्राइस बैंड आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या है प्राइस बैंड? 384 से लेके 385, क्योंकि मैं ये एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ, मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप लोग ये वीडियोज IPO के देखते होंगे तो लास्ट दिन अप्लाई करते होंगे, फर्स्ट दिन सेकंड दिन आप अप्लाई नहीं करते होंगे। मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ क्योंकि इतने आईपीओज आपने देख लिए और उसके बाद भी अगर आप फर्स्ट डे अप्लाई करते हो तो मैं आपसे कहूँगा कि भाई फर्स्ट डे अप्लाई करना, पेशेंस मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको लास्ट दिन सबसे बढ़िया रहता है। हाँ, अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको ऐसा लग रहा है कि मैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल से, तब तो अच्छी बात है, लेकिन तसल्ली से जाइए। कई बार अच्छे IPO भी आपको डिस्काउंट में मिल जाता है अगर सब्सक्रिप्शन अच्छा ना हो तो। लास्ट दिन इंपॉर्टेंट है, जब 8-10 गुना, कौन सी स्ट्रेटेजी है हमारी कमेंट के थ्रू बताइए। बहुत सारे लोग क्या कहते हैं, टू पी एम स्ट्रेटेजी जिंदाबाद। भैया ये बहुत सिंपल स्ट्रेटेजी है, लेकिन कई बार DEMAT account कुछ ऐसे हैं जो 2 बजे तक जो है फिर उसके बाद अप्लाई नहीं करने देते, तो वो 1 बजे 12 बजे देख सकते हैं। हाँ, उस टाइम पे 8-10 गुना नहीं तो 6-7 गुना का डाटा होगा, थोड़ा सा 1-2 टाइम कम होगा, ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि लास्ट दिन पे सुबह से ही स्टार्ट हो जाते हैं मेजरली एन आई आई और क्यू आई बी अप्लाई करना। 35% का रिटेल पोर्शन है, B S E N S E दोनों पे एक्सचेंज पे जाएगा। और अगर आप लास्ट दिन अप्लाई करते हो तो आपको पता है, you know this IPO is getting over subscribe, that's why you are applying. समझ रहे हो, एक कंडीशन मीट तभी आप अप्लाई कर रहे हो, तो मतलब आपको बिडिंग करने की जरूरत नहीं है, सीधे कट ऑफ पे चेक करना है। ये बात भी समझ गए होंगे। देखिए धीरे धीरे ये पॉइंट्स जो है ये हर वीडियो में मैं जरूर बताता हूँ। देखिए आप अगर रेगुलर व्यूअर हो तो आप सुन सुन के पक गए होंगे, लेकिन समझ में आपकी जरूर आ गई होगी, अब तक रट गया होगा आपको कि भाई लास्ट दिन 2 बजे दो बी एम की स्ट्रेटेजी, कट ऑफ पे प्राइस चेक और 111 की स्ट्रेटेजी। अब 111 की स्ट्रेटेजी क्या है? 111 की 1 की स्ट्रेटेजी ये है, एक DEMAT account, एक पैन कार्ड और एक लॉट। अगर आपके पास पैन कार्ड की, मैं DEMAT account की कमी है तो अपने फैमिली मेंबर्स सबसे बढ़िया होता है, घर में mother father brother sister spouse ये तो होते ही हैं इनके पास अकाउंट, एक एक पैन कार्ड जिनका है, पैन कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड भी बन जाता है, तो उनके नाम पे अपना एक DEMAT account रखिए। और IPO साल में 5-7 IPO ऐसे अभी देख लीजिए, साल तो छोड़िए, पिछले 6-7 महीनों में 4-5 IPO ने पैसा डबल कर दिया। एक में भी लग गया, एक लॉट इधर से भी लग गया तो 15,000 रुपये की सीधे कमाई हो जाती है। कुछ नहीं, थोड़ा सा बस आपको बस चाय पीने का टाइम देना है और हमेशा पेशेंस में रहना है, क्योंकि जनरली लोग क्या कहते हैं, पेशेंस खो देते हैं जब उनको IPO नहीं मिलता है, बट आपको इमोशनल नहीं होना वहाँ पे। और 38 शेयर्स का ये लॉट है, कितना लॉट है? 38 शेयर्स का। तो अमाउंट कितना बनेगा एक लॉट का? 14630, ये आपका एक लॉट का अमाउंट बन गया। अब आपको हो गया, और कितने लॉट लगा सकते हैं, अब आप देखिए कितने लॉट आप यहाँ पे लगा सकते हो। 2 लाख से कम रिटेल निवेशक होता है। और डेट्स अलॉटमेंट का फाइनलाइजेशन होगा दो फरवरी को, रिफंड तीन फरवरी को आ जाएगा और आपको पता लग जाएगा आपको मिला है या नहीं मिला है। तो यहाँ पे कितने दिन ब्लॉक हो रहा है, अट्ठाईस आपकी लास्ट डेट है, अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस को आपने अप्लाई किया है, इसको भी जोड़ देते हैं ट्वेंटी नाइन, थर्टी और जनवरी है तो थर्टी फर्स्ट और एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः, चलिए तीन का भी मान लेते हैं, तो सात दिन आपका पैसा ब्लॉक रहा। IPO में सच्ची सबसे अच्छी बात यह है कि पैसा कटता नहीं, नेट बैंकिंग से अप्लाई करते हो तो जस्ट ब्लॉक होता है। You can not use use it but it is safe in your accounts. समझ रहे हो इस बात को, वो आपके अकाउंट में रहता है, कटता तभी है, कटता मतलब खुशखबरी, अरे IPO मिल गया, इस बात को ध्यान दें, कटा पैसा मतलब खुशखबरी, IPO मिल गया। अभी मैं चलूंगा जीएमपी रेट पे कि ग्रे मार्केट प्रीमियम पे क्या भाव है, आपको कहोगे वाह मज़ा आ रहा है, ये तो बढ़िया जा रहा है IPO. तो ये सारी चीज़ें आपने देखी, लेकिन फाइनेंशियल्स इंपॉर्टेंट होता है IPO के, फाइनेंशियल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अब फाइनेंशियल्स मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ जैसे कि, तो मुझे इसकी प्रॉफिटेबिलिटी 2000 पहले तो लॉस था, फिर मात्र एक करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, ये सारी प्रॉफिट देखिए करोड़ में ये नंबर्स, फिर तीन करोड़ का प्रॉफिट हुआ और फिर तीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ, और वो भी 2021 वाले फाइनेंशियल ईयर के हाफ में तीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे शॉक्ड हो गया, मैंने कहा रेवेन्यू तो कम, यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ज़बरदस्त दिख रही है और एक्सपेंसेस भी यहाँ पे कम है, तीस करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी ने दिखाया है। मैंने कहा एक दो जगह और देखते हैं यहाँ पे, या इसके पेपर्स में देखते हैं, तो ये चीज़ बिल्कुल सच थी, यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी दिखाई है कंपनी ने। 28.7 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है ये अभी फर्स्ट हाफ में दिखाया, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और ओवरऑल कुछ ना कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी जिसकी वजह से प्रॉफिट हुआ होगा, बट ओवरऑल जो रेवेन्यू है उसका भी ग्रोथ है और सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिली। अभी मैं ग्रे मार्केट प्रीमियम पे भी जा रहा हूँ, देखिए ग्रे मार्केट प्रीमियम देखते हैं कैसा रहा है, क्योंकि इंडिगो फर्स्ट का ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत अच्छा था, उसके बाद IPO ने भी आपको अच्छा रिस्पॉन्स दिया। तो यहाँ पे देखिए ninety two hundred, ninety two hundred अभी दिख रहा है आपको। अब जैसे जैसे सब्सक्रिप्शन अच्छा होगा तो ये बढ़ता हुआ आपको दिखेगा। अब आपको ये बढ़िया बात है भाई, अच्छी बात है। होम फर्स्ट फाइनेंस देखिए कहाँ तक जा चुका है। इंडी ये देखिए, ये तो हमारा रिजेक्ट हो गया था, आईआरएफसी हमारे टू पी एम क्राइटेरिया में आया नहीं, फिट नहीं बैठा, तो हमारा रिजेक्शन हो गया था यहाँ पे लिस्टिंग गेन के लिए। इंडिगो पेंट्स की बात करें तो आप देखिए क्या IPO जा चुका है अभी, क्योंकि इसमें सब्सक्रिप्शन भी अच्छा हुआ, hundred five times, hundred seventeen times, hundred five नहीं हंड्रेड सेवनटीन टाइम्स सब्सक्रिप्शन अच्छा है और आपका लिस्टिंग गेन के बहुत बढ़िया चांसेस है। लेकिन यहाँ पे Stove Kraft का नब्बे से सौ, और अगर आप देखोगे राउंड ऑफ करके फिगर लेते हैं तो चार सौ का आप लगाओगे, ये कितना हो गया सीधे पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस परसेंट का लिस्टिंग गेन कम नहीं होता भाई। अभी तो धीरे धीरे सब्सक्रिप्शन अच्छा जाएगा तो ये अच्छा लिस्टिंग गेन हो सकता है, तो और ऊपर जा सकता है, बट मिनिमम अभी पच्चीस तीस परसेंट दिखा रहा है। बट हमारे पास क्या है, हमारे पास तो सेफ स्ट्रेटेजी है। कौन सी? टू पी एम की स्ट्रेटेजी। समझ लो कितनी सिंपल स्ट्रेटेजी है ना वो।
टू पी एम की स्ट्रेटजी कितनी सिंपल स्ट्रेटजी है, बट अभी आपने ये देखा Stovekraft की सारी डिटेल आपने देखी, अपडेट्स को आपने देखा और आ, इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम को भी देखा। साथ के साथ हमने और क्या चीज़ें यहाँ पे देखी, हमने इंडिगो फर्स्ट को भी देख लिया, हमने आईआरएफसी के भी ग्रे मार्केट प्रीमियम को देखा, बिल्कुल खत्म हो रहा है। होम फर्स्ट फाइनेंस का भी लास्ट डेट बचा हुआ है, याद रखें होम फर्स्ट फाइनेंस का लास्ट दिन बचा हुआ है और 25 तारीख की इसकी लास्ट डेट है। होम फर्स्ट फाइनेंस की कितनी है, 25 तारीख के लास्ट डेट है। देखते हैं अभी इसको भी यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, 25 तारीख की लास्ट डेट है होम फर्स्ट फाइनेंस की। तो अभी आपके पास 25 से एक ओपन हो रहा है, तो 25 से ये वाला आपका लास्ट दिन जो है 25 जनवरी को इसका। तो यहाँ पे भी देखेंगे कितना सब्सक्रिप्शन जा रहा है, उसके बाद आपका आप अप्लाई कर सकते हो। तो इसके लिए हमारे पास जो पब्लिक का ग्रुप है हमारा टेलीग्राम का, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर हम लास्ट दिन जरूर सारे IPO, जो भी IPO का लास्ट डे होता है उसमें आपको अपडेट करते हैं, भैया हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पार हुआ या नहीं हुआ। अगर हो जाता है तो फिर अप्लाई करना बहुत ही बढ़िया। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, और आगे हमारे पास नज़ारा टेक्नोलॉजीज का IPO है, रेलटेल का IPO है, एलआईसी का IPO है, ये सब पेंडिंग है और इस साल में आने वाले हैं। तो मैं यही कहूँगा तैयारी करके रखिए अपनी साइड से। अपनी साइड से तैयारी क्या है, फिर अपने फैमिली मेम्बर्स के नाम की जो DEMAT account है वही ओपन करते होते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में उनके लिए लिंक दिए हुए हैं, आप ओपन कर सकते हो उनके थ्रू, और वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि वही आपकी साइड की तैयारी है। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखनी है तो फिर आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.